नमस्कार, One India Hindi में आपका सुपवागत है और मैं हूँ आपके साथ भूए देश में जहाँ एक तरफ कोरोना के मामले फिर से बढ़ रहे हैं और हुली जैसे तेवहारू को लेकर और साबधानी बरती जा रही है लोगों से घरों में रहने की अपील की जा रही है पूरी तरह से काहना की भक्ती के रंग में रंगे हुए नजर आ रहे हैं यहां कोरोना से जुड़ी किसी गाइडलाइन्स पर ध्यान नहीं दिया जा रहा फ्रंदावन स्थित्वाके बिहारी मंदिर में रंग भरी एकादशी के मौके पर धाकुर जी भक्तो संग जम कर हुली खेल रहे हैं बड़ी संक्या में सुभे से ही अपने अराध्य के दर्शन के लिए श्रद्धालू ललाई थे श्रंगार आरती और राजभोग सेवा के बाद जब ठाकुर जी ने भक्तो संग हुली खेली तो अराध्या के रंग में रंगे श्रद्धालू भी धन्य हो गई गुरुवार सुभे श्रंगार आरती और राजभोग की सेवा के बार ठाकुर जी ने भक्तों के साथ गुलाल और रंगों की होली खेली सुभे से ही अपने अरादे के दर्शन के लिए बड़ी संखा में श्रधालू बांके बिहारी मंदिर पहुँच रहे हैं जहां ठाकुर जी की श्रंगार आरती के बार सेवा यतों ने ठाकुर जी की ओर से श्रधालूओं पर जम कर गुलाल उड़ाया बतादे की ब्रज में करीब 40 दिनों तक होली मराई जाती है इसकी शुरुआत बसंत पंचमी से ही हो जाती है बसंत पंचमी को वरंदावन स्थित बांके बिहारी मंदिर में गुलाल उड़ाने के साथ ही ब्रज में होली का आगाज हो जाता है उसके बाद रंग भरी एकादशी में भक्त अपने अराध्य संग गुलाल और रंग की होली खेल कर होली मनाते है इस बार रंग भरी एकादशी के दो दिन होने के चलते बुद्वार को भी बांके बिहारी मंदिर में रंगों की होली खेली गई फिलाल इस वीडियो में इतना ही नमस्कार